यहाँ पे मतलब कुछ लाश के टुकड़े मिले हैं और दो ग्रेनेड मिले हैं।
पुलिस टीम के साथ मौजूद था, उन्होंने बताया, उन्होंने वीडियो दिखाई थी बाकायदा। तो जो मुजरिम थे उन्होंने खुद कहा था, एक ने जिन्होंने गला रेता, उन्होंने कहा जी हाँ सर, हमने हमने गला रेता था।
के बाद यहाँ पे जब चेकिंग वेकिंग हुई तो अंदर बोले में गोले वोले और बरामद हुए यहाँ पे।
गला दबा के मारा और यहाँ ले आकर के हमने उसको पॉलीथीन बिछा के काटा और उसके टुकड़ों को हमने कोई उधर एक सौ एक पे फेंक दिया और कुछ ले आकर के उधर फेंक दिया, क्या नाम झील पे।
इसको अभी देखिए, ये दरवाजे को लॉक कर दिया गया है। पूरी घटना यहीं की बताई जा रही है और पूरा ये आसपास का ये नज़रिया देखिए। इस वक्त हम उसी जगह पे मौजूद हैं जहां पर कल बीती रात जो है delhi police की स्पेशल सेल पहुंची थी। आतंकी नौशाद जो है उसके साथ में जगदीप जिसका नाम बताया जा रहा है, जो delhi police की हिरासत में इस वक्त हैं, और साथ में जी इसी जगह पर जो है पूरी मामला जो आ रहा है सामने की, इस चीज़ को अभी देखिए, ये दरवाजे को लॉक कर दिया गया है। पूरी घटना यहीं की बताई जा रही है और पूरा ये आसपास का ये नज़रिया देखिए, ये कमरा ऐसे है और जो आसपास के लोग हैं यहाँ के बता रहे हैं कि हम उन्हें जानते नहीं थे क्योंकि वो लोग पूरा इंटरेक्शन किसी से नहीं करते थे। तो ऐसे में उनका क्या मकसद था। और 26 जनवरी देश का सबसे बड़ा पर्व जो है पूरे देश में आने वाला है, लोग जो है बड़े तौर पर और राजधानी दिल्ली में जिस तरीके से अब मामला सामने आया है कि grenade यहाँ से बरामद हुए हैं, ऐसे में नेशनल सिक्योरिटी को देखते हुए, ध्यान में रखते हुए delhi police की स्पेशल टीम जो है कल रात यहाँ पर आई थी। आतंकी नौशाद और जगदीप को दोनों को यहाँ पे साथ लाई थी और जो वीडियो के चश्मदीद गवाह थे उनसे भी हमने बात की और जानने और समझने की कोशिश की कि आखिर पूरा मामला क्या है। दरअसल देखिए, इसी इसी रूम के बारे में बताया जा रहा है कि इसी के अंदर जो है टीम जो है delhi police की स्पेशल टीम आई और उनसे जानने की कोशिश की आखिर पूरा मर्डर का क्या उनका उद्देश्य था और क्यों किया, जहां से grenade बरामद हुए उन सब के बारे में जानकारी ली। और बीती रात को जिस तरीके से पूरा वारदात यहाँ पर हुआ उसको लेकर जो है हमने लोगों से भी बात की कि आखिर पूरा क्या मामला था, क्या वो लोग इनको जानते थे जो लोग यहाँ पर रहते थे जिनका इस घर से कनेक्शन था, या यहाँ के मकान मालिक के बारे में बताया जा रहा है कि वो लोग उनको भी नहीं जानते हैं। लेकिन delhi police जो है अब जांच में जुटी हुई है कि जिस व्यक्ति की हत्या की गई उसका नाम क्या था, क्यों, किस किस मकसद से जो है उसको मारा गया, ये तमाम बातें जो है अब जो है delhi police सुलझाने में लगी हुई है। और जिस तरीके से उनको गिरफ्तार किया गया है, पूरे मामले की जांच पड़ताल चल रही है। लोगों से भी बात करते हैं, सुनिए क्या कुछ कह रहे हैं इस घटना पर यहाँ के चश्मदीद लोग। और delhi police के साथ में जिस वक्त जो है आतंकी नौशाद यहाँ पर आया था, उसके साथ में जो व्यक्ति मौजूद था पहले उसकी बाइट आप सुनिए कि क्या कुछ कह रहे हैं पूरे मामले पर। अन्य लोग जो आसपास के रह रहे हैं उनकी भी बात हम सुनाते हैं। ये पूरा bhalswa dairy का एरिया है, आप देखिए ये एक नल है और ऐसे पूरा जो आपको हम दिखाएंगे कि पूरे विजुअल्स के जरिए दिखाएंगे कि आखिर किस जगह पे वो लोग रहते थे और जो है कैसी स्थिति में बना हुआ था। लोगों को बताया गया है कि यहाँ के खून के धब्बे मिले हुए हैं और ये पूरा अंदर का नज़ारा देखिए तो ऐसा पूरा कुछ बना हुआ है, आ, आप दिखा देख सकते हैं। और ऐसे में जो आ, मर्डर हुआ उसको लेकर जो है लोग क्या कह रहे हैं, क्या सोच रहे हैं, ये बताने और जानने की कोशिश। delhi police के लिए एक बड़ी कामयाबी है कि जो है उन्होंने grenade को जो है बरामद कर लिया है। फिलहाल जो है अभी सुरक्षित पूरा मामला है। लोगों से हम जानते हैं क्या कुछ कह रहे हैं इस पूरे मामले पर। bhalswa dairy में जो घटना रात को हुई, स्पेशल सेल ने जो है दिल्ली के जो संदिग्ध दो आतंकी थे उनको गिरफ्तार किया और यहाँ पर मौके पर जो है हम इस समय मौजूद हैं और जो चश्मदीद जो उस समय पुलिस के साथ में मौजूद थे, जिन्होंने पूरी घटना को देखा, उनसे हम बात करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं। आ, सबसे पहले ये बताओ कि क्या पूरा घटना था, आप वहाँ पे मौजूद थे पुलिस टीम के साथ में, क्या पूरी घटना थी एक बार बताएं।
पुलिस टीम के साथ मौजूद था, उन्होंने बताया, उन्होंने वीडियो दिखाई थी बाकायदा। तो जो मुजरिम थे उन्होंने खुद कहा था, एक ने जिन्होंने गला रेता उन्होंने कहा जी हाँ सर हमने हमने गला रेता था, और एक ने जिसने वीडियो बनाई कह रहा हाँ सर हमने वीडियो बनाई थी, तिरपाल बिछाई थी बाकायदा, उस पर लिटा के उसका गला काटा गया था, जो मुजरिमों ने अपने मुँह से कहा।
आपने जब पुलिस आप आपने मुजरिमों को देखा जो साथ में आए हुए थे?
हाँ जी देखा।
कब कब आए थे ये वो और कितनी देर तक ये जांच चली पूरी?
सर ये आए होंगे लगभग तीन बजे करीब आए थे और रात के नौ बजे मैं तो चला गया था, नौ बजे तक टीम यहीं थी पुलिस की, स्पेशल स्टाफ यहीं था।
कितने पुलिस वाले थे यहाँ?
तो बहुत थे, काफ़ी दर्जनों में।
दर्जनों में थे।
हम्म।
आपको कभी ये शक हुआ कि जो है ये लोग ऐसे प्रवृत्ति के हैं या फिर ये लोग किसी को यहाँ पे जिस तरीके से खून के धब्बे मिले, आपको कुछ संदेह हुआ इन लोगों पर यहाँ आसपास में आप रहते हुए?
बिल्कुल नहीं हुआ। मैं तो वैसे पिछली गली में रहता हूँ बैक साइड में, जो यहाँ पे अगल बगल में रहते हैं उन्हें ही संदेह नहीं हो पाया तो हमें तो फिर हो ही नहीं सकता।
तो अभी जिस तरीके से घटना सामने आई है, grenade जो है मिला है, तो कुछ दहशत या कुछ ऐसा माहौल अभी जो है क्रिएट हो पा रहा है यहाँ पर?
बिल्कुल दहशत वाले माहौल है। हम जब जब भी देखते हैं न्यूज़ में दूसरे एरियो का पता चलता है, वो हमारे अगल बगल में ही हो गया तो जाहिर सी बात है दहशत तो होएगी, हर किसी इंसान को दहशत होएगी। जो बिल्कुल दो तीन घर छोड़ के ही घटना हो गई है, जो कि हम और न्यूज़ चैनलों में देखते हैं बाकी बाहर के एरियो के बारे में, अब हमारे खुद के एरिया में ऐसा हो रहा है तो दहशत।
Khalistan से इनका जो है संबंध बताया जा रहा है कि Khalistani जो है इनका हैंडलर जो इनका था वो Khalistani था। आपको लगता है ऐसी घटनाएं जो बढ़ रही हैं पूरे देश में, जिस तरीके से ये वारदात हो रही है, कौन इसमें जिम्मेदार है? आपको लगता है कुछ?
देखिए मैं कुछ धर्म के बारे में तो कह नहीं सकता, क्योंकि जब मैं उस टाइम था मौजूद था तो ऐसा कुछ बात ही स्पष्ट नहीं हुई थी कि कोई मोमडन है या हिंदू है या मुस्लिम है या सिख है ईसाई है, ऐसा कुछ उस टाइम हुआ नहीं था। खाली मेरे को फेस दिखाए गए थे और ये पूछा गया था कि आप इन्हें जानते हो? मैंने कहा नहीं सर, मैंने फर्स्ट टाइम देखा है इन्हें। और जो जिसको मारा गया उसको भी उसकी दिखाई गई कि आप इन्हें जानते हो? मैंने कहा नहीं सर, मैं इन्हें भी नहीं जानता, इन्हें भी फर्स्ट टाइम देख रहा हूँ।
नाम निकल के आया कि जिसको मारने की बात हो रही है?
नहीं सर, मेरे सामने कोई नाम नहीं आया।
चलिए, तो देखिए जो पूरी घटना थी वहाँ पे ये मौके पे मौजूद थे, जो पुलिस टीम थी उनके साथ में मौजूद थे, जो पूरा वहाँ पर वाकया हुआ उन सब पे जो है अपनी राय दे रहे थे।
मेरे सामने कोई नाम नहीं लिया गया।
इनसे हम यही जानने और समझने की कोशिश कर रहे थे कि आखिर पूरा क्या मामला था। स्पॉट में भी हम आपको ले चलते हैं और आपको बताएंगे कि क्या पूरा माजरा था। जिस तरीके से जो नौशाद है और आ, इसके साथ में नौशाद के साथ में एक और जो है आतंकी था, उसको जो है delhi police की स्पेशल सेल ने कल रात को गिरफ्तार करके यहाँ पर मौके पर मौजूद लेके आई थी। jahangirpuri के फ्लैट से एक जो है वहाँ से उनको गिरफ्तार किया गया था। कल रिमांड खत्म हुई थी तो यहाँ मौके पर जो है उनको लाया गया था और ये समझने और जानने की कोशिश हुई थी कि आखिर कि क्या पूरा घटना थी, किसको मारा गया और वो जो जिसको मारा गया है उसका नाम क्या था। इस जांच में जो है delhi police जुटी हुई है। आगे भी लोगों से हम बात करेंगे और पूरा जो है तफ्तीश से आपको बताएंगे कि पूरा मामला क्या है। कल जो घटना हुई उसके बारे में क्या जानकारी है? आप लोग यहीं आसपास के हैं, क्या घटना हुई थी पूरी?
यहाँ पे आई है पुलिस टीम आई है, अंदर से आदमी से यहाँ से दो पकड़े गए हैं, यहाँ से गए और मर्डर के शक पे वो आए हैं। और बाकी बात यहाँ पे जब चेकिंग वैकिंग हुई तो अंदर बोले में गोले वोले और बरामद हुए यहाँ पे।
वो आप बताया, अभी बता रहे हैं आपकी जो है यहाँ पे कब से वो लोग रह रहे थे, आपको कुछ पता है यहाँ की कौन रहता था, क्या इन लोगों को जानते थे आप लोग?
अभी किसी ने उन्हें देखा ही नहीं है। एक सिविलियंस तरीके से आए अंदर बाहर, किसी से उन्हें किसी से मतलब ही नहीं, बाकी यहाँ लोगों को भी मतलब नहीं है, अपने काम से काम रखने वाले सब होते हैं। तो अंदर यहीं रहते थे, कब आते थे कब जाते थे किसी को जानकारी नहीं है।
जो रात में जब घटना हुई, क्योंकि जो नौशाद बताया जा रहा है, नौशाद और जगदीप जो दोनों आरोपी थे उनको पुलिस लेकर आई थी, आप लोगों ने देखा था कुछ उनको?
उनको पुलिस ने हाँ यहाँ लेके आई है, उन्होंने फिर गोले वोले उन्हीं ने निकाल के दिए उनको पुलिस को, और भी टीमें आई थी उसकी जांच वाँच हुई है, फिर यहाँ से उनको लेके चले गए।
अच्छा, क्या नाम हुआ?
जी।
हिमांशु तिवारी।
तो ये बताओ कि क्या घटना हुई थी पूरी, थोड़ा आप बताओगे?
ना का मुझे तो नहीं पता, मैं तो अभी मुखर्जी नगर से आया हूँ। तब मैंने आके सुना कि यहाँ पे मतलब कुछ लाश के टुकड़े मिले हैं और दो grenade मिले हैं। और jahangirpuri में परसों रात को जो पकड़े गए हैं दो लड़के, शायद उनका कांटेक्ट इनसे था और पुलिस को शायद वही लेके आए हैं यहाँ पे। बस मुझे तो अभी तक यही इन्फॉर्मेशन है।
पूरा मामला यहाँ कोई घटना कुछ नहीं घटी है। वो तो पकड़ के लाए थे पुलिस वाले दो उनको, वो जा कर के अंदर ले गए, अंदर ले आकर के उनसे पूछताछ करने लगे, भाई क्या किया तुमने, उन्होंने क्या नहीं किया, कैसे मारा। तो वो बताया कि भाई यहाँ कोने पे हमने गला दबा के मारा और यहाँ ले आकर के हमने उसको पॉलीथीन बिछा के काटा और उसके टुकड़ों को हमने कोई उधर 101 पे फेंक दिया और कुछ ले आकर के उधर फेंक दिया, क्या नाम झील पे।
काटा पाटा। टुकड़े। वहाँ दबा दिया एक्सेस में। धड़ को झील पे नाले में।
वही यही था। और बाकी दो
आप लोग आप लोग इनको जानते हैं जो आपके पड़ोसी में हैं, तो इनको इनके बारे में कुछ जानकारी आप लोगों?
अरे पड़ोसी हो तब तो जानेंगे, कोई किराएदार आया दो महीना का खाड़ के कब आया कब नहीं आया पता क्या, कौन आज सबके बारे में कौन पूछेगा।
सबके बारे में पूछना उचित थोड़ा ना है।
ये तो पता ही नहीं था यहाँ पे कोई रह रहा है नहीं रह रहा।
बगल में आप जा रहे हो, आपसे नहीं पूछ सकते कि हाँ जी आप कौन हो, क्यों जा रहे हो। रोड है तो आप जा ही सकते हो, किसी का घर है वो जाएगा, हम इंक्वायरी थोड़ा कर सकते हैं।
हमने तो देखा कल।
कोई शक हुआ था क्या कि ये लोग ऐसे कुछ जैसे आते हैं हरकतें से पता चला?
अरे हर, हरकत पता चलती तो लोग अपने अपने आप अपना जान का खतरा नहीं है क्या? सबको अपना जान का खतरा है। अगर कोई हरकत देखता तब तो किसी को कुछ बताता भी।
बात नहीं, हम तो यही नहीं पता बगल में कोई रह भी रहा है।
हाँ, किसी को हरकतों का कोई पता नहीं था।
कोई रह रहा है, हमें तो ये भी नहीं पता था कि इसमें रात में रात आते हैं रह रहे हैं।
क्या नाम?
मकान मालिक कुणाल नाम है।
कुणाल, ये बताओ क्या था पूरा मामला, एक बार बताओ।
मामला तो यह है कि दो तीन बंदे रह रहे थे चुपचाप से, किसी को पता नहीं, अब तो मकान मालिक ही जानता कौन रह रहा था। और किसी को ला के यहाँ पे काटा पाटा, किसी को वहाँ दबा दिया, नहर में झील आधी बॉडी फेंक दी, गर्दन वर्दन यहाँ एक से एक में गाड़ के रख दी। तो कल कुछ ना कुछ बात होगी, फिर स्टाफ स्टाफ वाले आए थे, फिर पकड़े गए वो लड़के। ठीक है, वीडियो भी देखी उनके फ़ोन में, बंदों ने बता रहे हैं। सुन,
बताया जा रहा था कि इसमें अंदर जो है लाश पड़ी थी, तो कुछ अभी तक है क्या?
लाश वाश कुछ नहीं थी, खून के धब्बे थे, खून के धब्बे थे। हाँ, कल तो पूरी स्टाफ आ गए, बहुत रात के ग्यारह बजे तक गए, सुबह पाँच बजे आ गए थे शाम के टाइम। जब से पूरी इन्फॉर्मेशन हुई, सब कुछ जाँच वाँच हुई, उसके बाद हुआ।